तो स्वागत है सबको मेरे कवरने ब्लोग में और अभी मैं आ गया हूँ उत्राखंड के नेनी ताल में और यहां आने के लिए सबसे नजदी की रेलवे इस्टेशन आपको हल्दौनी और काठ गोदाम पड़ जाएगा हल्दौनी से तकरीबान इसकी दूरी 40 km पड़ेगी नेनी तालिके और काठ गोदाम से 34-34 km आपको पड़ जाएगा और जैसे आप इस्टेशन के बाहर आएगे वहाँ पर आपको हाटो बसस मिल जाएगे यहाने के लिए भी मैं आपको यह दिखाता हूँ कितनी गहरे खाई ह आप देख सकते हो पीछे कितनी गहरे खाई है यहां से गए तो सीधा गए तो अभी मैं चलता हूँ नैनी जील की तरफ वहाँ चलिके बोटिंग करते हैं फिर उसके बाद जो कुछ होगा सारा सब कुछ आपको बताएंगे और नैना जील के बगल में एक नैना देवी टेम पलम आना जाता है और अप मेरे पीछे देख सकते हो यह नैनी तल का बस इस्टैंड है और हल्दोनिया काट गोदाम से आप आओगे तो आपको यह सबसे पहले उतारेंगे और जैसे उतारेंगे रोड क्रोस करोगे तो आपको यह नैना जील देखने को मिल जाए हैं यह मेर है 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 ते ते देक सकते है मेरे पीछे नैना जील है और अभी में नैनी ताल में आया है हूं यह पूरो एरिया टोटल तल्ली ताल में लगाता है, इधर आप मल्ली ताल देख सकते हो, तल्ली ताल का मतलब होता है कि डाउन मतलब नीचे और आप मतलब मल्ली ताल आप, इसलिए इसको मल्ली ताल और तल्ली ताल में डिवाइड किये गया दोनों, और आप मेरे पीछे प यहां का कात्री प्रसीद मंदिर माना जाता है और इधर आपको हनुमान मंदिर देखने को मिल जाएगा और यह है और इसके लिग्र चार्ज़त की बात करें तो इसके फुल राउंड के चार्ज़त हैं 210 रूपीज और अगर आप हाफ राउंड करते हो तो 160 रूपीज है यह ह आप देख सकते हो इसका पानी हुए दर के साफसे चेंज भी होता रहता है लेकिन अभी पूर एकदम हारा है दिखाई दे रहा है और यह है हमारे पाइलेट वही है इनका नाम सुरेस है और यहीं बोट चला रहा है आप देख सकते हो और यह यह लाइफ जैकेट मने पाने हैं काफी है भी लाइफ जेकट है फिलाला यहांका यह तो बहुत अच्छा है बहुत ठंडी-ठंडी होआ रही है और मौसम अपी टीक सीजन है तिसलिए काफी भीड भी है यहां पर बाकि ऑप सीजन में तो इतन जादा भीड देखने हो लोग नहीं मिलती बोटिंग होगा आप यहां पर आके कर सकते हो चार्जिस वगार माने आपको बता ही दिया और बहुत ही अच्छा मोज़ा में बहुत ज्यादा ठंडी लग रही है अब पूरे यह देख सेकते हो यह अब बोटिंग हमारी कमपोलेट हो गई है और इसके चार्जिस मैं आपको यहां विखा सकता हूँ टिकेट गार के पास आप फिकेट लेशन है और आगे चलता हूँ और जो रोडिया आप देख रहे हैं यह पूरा मौल ौड है और यह पूरा नैनि तल्ली ताल और मली ताल को जोड़ता है आप मेरे पीछे चोड़ीन यह नयनी ताल का मॉलरोड जो मली ताल और फिलिट को कनेट करता है लग-बग इसकी डिस्टेन्स तौन किलो मीटर है और यह driving लेक किनारी पे बना हुआ है मॉल रोड और इंडिया में हर जगह आपको मॉल रोड देखने को मिल जाएंगे हर शुटी में जहां मिल जाएंगे जो भी उनकी बिस्क नीट्स जो भी जरूरते हैं सारी समान अवैलबल होते हैं हालाकि फोड़े जरूर होते हैं लेकिन समान हम जाएंगे कपड़े ओर सवोगारा सब्सक्वाइन होते हैं